आदोस्तो प्रोग्राम मुद्दला के थोड़ी खिद्मते विछ हाजर हुए हैं सब तो पहला मैं दसना चामल का के चोना दा महौल है पामी मिराज प्रोग्राम जड़ा है वो पारत और पंजाब दी खासतो और जो दे अलेक्शन दे मद्दी नजर नहीं है पर फिर वीचिक असरी लोगतांतरिक की गल करिये ते लोगतांतरिक टांग दी नाल आजदे विशेद में अतारा वीजेद यानि ओ लोगतांतर खत्रे विच है और उस दे पच्छे एक सवाल यह चिन लगड़ा की की सच मुच हिंदोस्तान दे लोगतांतर अज़ी खत्रे विच है विशेद यो ते असी गल बत करेंगे और मैं तोनु जरूर तसमें चामागा और अज़ी त्रीके विच जदो लोगतांतर यह चाली है ते लोगतंतर यह नाल नाल पारत दे सवदान नरमाता डाक्टर भी आर अंवेड कर दी गल सब्तों अग्या जंदी है जदो असी अपनी मुलक दे विच अपने लोका देनार डिस्क्रिमिनेशन भी गल कर दे हैं जदो असी जाती बादी तुलना कर दे हैं इस रुक दे सिर्फ बोटा दे एक महीना लागे चाले जाके हैं और उस तो भाद पांच साल फिर प्रेक्टीकली टांग देनार कमजोर लताडे पच्छडे लोका नो जाती सुच देतानिया तो लाग कि मैं समझांगा क्यों अर्थ प्रस्तितियां देनार ऐस तरह कोई आज़न दा है जिमें काँ जडेने उकून जान दे बच्चे कोण देन और स्थितिया आज दी तरीक पिछ भी उत्थे पढ़ी हुई है गल्डाक्टर बी अर्म बेतर होरा दी इस करके कर रहे है कि उस सक्ष ने अपनी सारी जिंदगी जड़ी सी ओ लताडे लोका और दलित लोका और मैं समझांगा कि जिनन नो ओस विले अशूत लोग समझे सन उना वास पे मैं समझांगा कि अपने सुकूल दी विद्धिया तो लाया कि जो कटना करम उना नाल होए कॉलेज दी विद्धिया उस तो बाद बड़ियां बड़ियां जाब्स दे इत्थों तक कि वाइस राय दे जिड़े कार्ज काल दे विच उना दे फौजयां दे तो पारत दे अंदर हर कुस्टन पेपर दे विच पंजमी जमाद तो लाय के दसमी जमाद तक भी पुछे है जन्दा कि पारत दा पहला प्रदान मंत्री कौन सी ते क्या जन्दा मान जोग जबार लाल नहरू जी जड़े बच्चा दे चाचा जी शन पर अज तक किसे भी सल देद कर संडा कर बी आर अमबेद कर उन्नीस सो शपंजा तक अपनी जिंदगी दे आखरी सा तक राजसवा दे मेंबर रहे उन्नीस सो भवंजा विच उन्ना ने लग पक जड़ियां ओस्वेले सवधानेक तार दे उत्ते सीटां सी अपनी अजाद लेबर पारिटी दे रह की करनवाला ओर रहनमा चिड़ा सी ओर रैबर ओर इस जहान नो कूच कर गया पर उन्नीस सो बन में विच्चा के पारतरतन अवाड नाल सनमानत कीता जानदा आज पारत दे लोक तांतर दे उत्ते वड़ा सवाल लग दा के पारत दे पहले कनून मंत्री और सवधान काड़े जिनों शती साल बाद पारतरतन अवाड क्यों दिता गया और जदो ए सारी गला नाल रोजाना चल दियाने अज दी चोन विच चल दियाने अज लोक का दे रैफ्रीजरेटर सुंगे जारे ने करां दे विच कि इना दे विच कि इस तरह दा मीट प्या हुए है और अज लोक कुटे जा रहे ने तो उस पे ले एक अला जंदी कि की आज दी तरीक दे विच पारता लोक तंतर सैक रहा है उस विच आउन वाले समय दे विच जाए ना लोक सबाद दे विच जान पाएगी जाकि उस ता कतल हो जाएगा स्वाल बहुत बढ़ है और अज साडिनाल इस मसल नोबी न्यू यार्क थे वच वड्डे पदड़ दे अठी तरीक ते विच परचार रहा थे पसार रहा था ताहरिया जो कीस तर ती तो एक मद्डी गूनस चड़ीया दुनिया दी नोकर नुकरणों कर दे विच जरूर जा सकें आजव शेश तावर दे ज होते साधैश आज ओदे ओ प्रेजिडेंट वी ने ओ साड़े इस प्रोग्राम दे विच आज हाजर ने और उना दे नाल अमरीका दे विच डाक्टर भी अरंबेद कर दे मिशन नो अग्ये तोरन वाले और उना दे समागमान उ यू एन नो दे कचैरी दे विच लेके जान वाले हर दे दे अशोक माही जड़े के सिक श्रीगुरू रविदास सिक टेंपल दे जड़े प्रेजिडेंट ने ओवी साड़े नाल तश्रीफ फुर्मान ने जिना जिनाल असी अज़ कट गेंटिया वारे गल बात करांगे मैं सारे नो वेलकम कहना जी आया जी है अशोक जी अशोक ज सबसे पहले मैं सवाल ही आप से ये करूंगा कि डाक्टर भीयर अंबेद्गर का जो मिशन था मेरे को आज भी ये बात जो महसूस हो रही है कि बिलकुल बकैदा तोर पे आज भी डिस्क्रिमिनेशन वो ही है जो उस वक्त थी जब डाक्टर भीयर अंबेद्गर ने जे मिश शुरू किया और आपको लगता है कि जिस तरह का पूरे भारत में सिस्टम चल रहा है मनियोर्टी का मनियोर्टी में आज मुसलमान भी आ जाते हैं मनियोर्टी में सिक भी आ जाते हैं मनियोर्टी में बुद्धिस्ट भी आ जाते हैं सब लोग मनियोर्टी में आते हैं और उन जोस्तार के लोग तंत्र का पूरी तरक कतल हो जाए। उनकी कुछ स्टेटमेंट्स आपको बताना चाहता हूँ। थोर्ड स्टेटमेंट्स जिस महारास्टर से मैं आया हूँ। उस महारास्टर का सीम देवेंदर फड़नवीस अपनी भाशन में कहता है। आरेसेस के एक कैम्प में कहता है कि भारत में राजतंत्र के उपर धर्मसत्ता होनी चाहिए। इन स्टेटमेंट्स के उपर अगर आप गौर करोगे। तो डायरेक्टली के बीजेपी के उपर आरेसेस की कैप होनी चाहिए। यही है। बीजेपी के उपर आरेसेस होना चाहिए आपके मेंबर आप पारलमेंट के उपर अब बाबा लोग बैठेंगे और उसका काम शुरू हो चुका है। प्रग्या साधवी ठाकूर जो मालेगाव बांसपोर्ट की दोशी है जो जेल में पड़ी थी अब अपने इलाज के लिए भार आई है उसको वीजेपी ने टिकिट दिया है और वो मेंबर अपारलेमेंट की चुनाव लड़ रही है अब ये बाबा लोग संसद में जाएंगे ये लोग संसद में जाएंगे जो बयान चीफ मिनिस्टर दे रहा है कि राजसत्ता के ओपर धर्मसत्ता होना चाहिए ये दूसरा तिसरा कुछ नहीं है ये मनुसमूर्ती को फिर से भारत में लागू करवाना चाते है ये फिर से लोग तंत्र को हटा कर फिर से इनका धर्मस करता जो मनुसमूर्ती का कानून एक समय भारत में हुआ करता था वो फिर से इन लोगों को लागू करवाना है राइट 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 जी स्वाल जरूर करांगा तुसी अथी इस मिशन नो तो हो रहा है कदे भी इस तरह मिया मूमेंट्स चेडियां ने जिडिया यूनिटी नहीं है दलत वर्ग दी लीडर्शिप खरीदी जा रही है बकैना तो है और दूसरियां राजनी तक पार्टी हैं जिड़े लोग कदे केंदे सियसी डाक्टर भी हरम बेद कर दे वारस हैं अच वह भी खरीदे जा रहे हैं नहीं एदियों तकी प्रतिकर में पर पर यार्ट साथ अब बाववत अनवाद जैस्ट पंजाबी जिनने चांस सिता जिति परो रहन दे होंगा तेडित उसी गालगी ती यूनिटी दी एदे वास से हमेशां सारे ही सोई देगा यूनिटी होनी चाहिए दिया लेकिन खरीदों फरोफ भी ना आना चल दिया किस ने किसे लेवल दे ब्रकि جां देता हैं प्र dónde और यह जैसा टी एसिधी एकेर ख़तम किता गए दो असटेश्स पार्लीगरेंट हो शाट जी औस ब्रोबुत हो एक घू आ हैंबर पारलिमेंट लिया नहीं जिनने एजी आस थि जो यह अशत्री रेक प्रोफ शैश्न कर धे अगर प्रिटिकल देखा जावे ता इना बंदयानों उना चोन के सर्फ अपने काठ़ पुद्रियां बना आया जिनने मेंबर पार्लिमेंट जिनने मेले कोई भी रही गाल बार ली बार ली मेनों इना ने बेगंपुरा कल्चुर साइटी ने इंटरेशन कोडिनेटर जड़ा रहा है वह मंलके बनायाया घाए असे बडिटिया नेरी हमाशा तमना यहा रहिया के हरेकर नू नाल जोन ती कोशिश कर लिया उदा कारण है जिन्हें और बार बंदिया जानी आ ऊवह आजर रहें नहीं पैसे प्रोग्राम दिए कांटीनीव और ऑसी सारे प्रोग्राम देविचे तो आनु बिलकुल याद रखांगे मिल एक छोटे ब्रेक तो बाद आज ताम होता है लेकि अशोक माही जी जड़े के श्री गुरु रविदास सुसाइटी दे और गुरु कर दे परदान ने माही जी अच्छा कम कीता तुसी नौजवान दे रूप दे विच गुरु कर दी सेवा जड़े या ओ लाक या उथे कई कई कम जड़े ने उस गुरु कर दे कीते पर बेसिकली मैं समझागा कि नौजवान दे आमद दे जिस तरह दे मिशन दी गल चल दी है जिस तरह दी गल जड़े जड़े हो आज तुसी नौजवान दी हाप दे विच बैठी हो और तुसी सारे बहुत वदिया रोटी पाने खान दी हो कोई इस तरह दा मिशन चलाओं दा अरादा है डाक्टर अंभीद कर दी ना दी ती ती तेड़ा के पिछले एक दो साला तो तो आड़ी सला मश्मरी जरूर चल द और नाकिनों मिशन गुर्दवारी चुकाट के बार ले अंदा जावे किमें हो सकता है जार सार तो पहला आंता जास पंजाबी देख रहे हैं सारा मेरे वहलों बाई गुर्दू की पते जाय पीम जाय पारत जे आज समय दी सब तो बड़ी एही मांगा के बाबा साव ने ज यह जो मिशन आ एथे एथे अमेरिका न्यू जगतों ही होगा मेरी पूरी कोशिश है एक इंटरनेशनल लेवल देटे एक संस्ता बनाई जावे कि ओदू बच बावास आ जो भी सिख्यावान जो भी उन दे बिचार हाना गिबदा आ जावे ओधे नसार पूरे ही विश्व स्वाल मेरे मनमें आपके आपकोर की यह सरदार कपूर सिंग्स की बात होटी भी नियुक्ति की बहत होती है तो तब बी अरूर गारत की बात होती है तो ततब हरूर्म जिंग के साथ ये बेटा और उनका भाई बहुत लंबा समय अमरिस्टर दर्वाज साब में रहे क्योंकि वो बिलकुल एक मानवता वाला धर्म चाहते थे कि उसमें हम कनवर्ट हों और करोडों दलत ने थे इससे बिलकुल रुकसत जो थी उनको वो बाहर ही बाहर रह गए वो यह पा नहीं सके क कर द्बेकर सिक्धर्वाइन जौयन करना चाहती थे मगर वू भी एक डिस्क्रिमिनेशन थी अरूर सिंग जो डायर को सनमानत करने वाला अरूर सिंग्ः वो सबसे बड़े पदर पे अडिका बना के डक्टर अमबेड करवाले लोगों को सिख धर्म अडाप्ट ना करवाया जा सके क्योंकि इनकी क्वांटिटी बहुत ज्यादा है बहुत ज्यादा है तो कभी-कभी मैं यह सोचता हूँ कि अगर उस वक्त यह गलती ना की होती तो दिल्ली का जो रॉइट है जो दिल्ली कतले आम है तो भी नहीं होता और शिख जो है हुई इंदोस्तान में मलियॉर्टी में ना होता आप इसके बारे में क्या कहेंगे बाबा साब अंबेड कर जी ने मेरे दादा जी को पंजाब में भेजा था ताकि वो सिखिजम पर पू चिल्की बाबा साब को दी और बाबा साहाब अंतिम समय तक सिखिजम को अपनाने के लिए और उनका फाइनल हो चुका था कि बाबा साब सिखिजम को अपनाएंगे मगर जब बाबा साब को पता चला कि सिखिजम में भी एक्वालिटी वहाँ पर नहीं है अलग अलग एसी से या अचूतो से गए हुए लोगों को उसी तरह से ट्रिक्मेंट किया जाता है यह बात मुझे तभी पता चली लेकिन जब मैं पंजाब में गया पंजाब गया जलंदर गया फगवाडा गया तब मुझे और जानकारी हासिल हुई मुझे जानकर यह अहसील होई कि बाबा साब सिख धर्म में आना चाहते थे लेकिन सिख धर्म में जो ब्रामण घुस बैटेते वो बाबा साब को सिख धर्म में लाना नहीं चाहते थे आप भी आप तो स्टड़ी करते हैं आप उनकी मिश्मिनी अपर हो आप अब भी स्टड़ी करते हो उस वकट तो अरूर सिंग था जो सारा कुछ कर रहा था क्या आज की तरीक में सिख धर्म के अंदर ब्रामन नहीं है वहां बैठे हुए जो कबजाधारी बैठे हुए है नहीं मैं जब सिखों से सुनता हूँ तब ये आज भी ये घुसपेट हुई है देखिए ब्रामन जहां जहां गया है जिस धर्म में गया है वहां पर वो घुसपेट हो गया वो चाहे इसलाम में गया हो वो सिखिजम में गया हो या हमारी बुद्धिजम में आया हो राइट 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 वो वहाँ पर जाके उसकी जो डिस्क्रिमिनेशन या उसकी जो वर्न वेवस्ता है वो उस दर में लागू कर देता है आज बहुत अधम्मे में भी उच्च वर्निय बुद्धिस्ट और नीचले बुद्धिस्ट ऐसा काम महाराश्र में चुरू हो चुका है जहाँ बुद्धिस्टम एक्वालिटी की बात करता है वहाँ बुद्धिस्टम में अभी अलग-अलग फ्रैक्शन्स दिखाई पड़ रहे है तो ब्रहमन जहाँ जहाँ जाता है वहाँ पर अपना चातुर वर्न वेवस्ता को लागू करता है राइट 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 बाबा साब अगर उस समय सिख हो जाते तो नाइन मिलियन लोग बाबा साब के साथ सिख हो जाते थे 9 million लोग मुझे पंजाब से जो जानकारी हसिल हुई कि वहां के धर्म गुरू उस समय के धर्म गुरू ने ये सवाल खड़ा कर दिया कि अगर बाबा साब सिख हो गए तो सब को किरपान रखने की अनुमती मिल जाएगी और अगर सब को किरपान रखने के अनुमती मिल गई या सब लोग सिख हो गए तो ये हमारे सर पर बेढ़ जाएगे बिल्कुल दृस्त ये हमारे सर पर बेढ़ जाएगे और इसलिए बाबा साब को सिख धर्म में आने से رोका गया ये जानकारी नहीं जानकारी मेरे दादा जी के बाद मैं जब पंजाब में गया तब मुझे हासिल हुई राजरतन जी ऐसी मैं बापस आउँगा आपके पास फिर और हरदेव जी के साथ भी कुछ बाते होगी दोस्तो प्रोग्राम नो असी रखांगे इसी तरह जारी मिल देख छोटे देख ब्रेक तो बात आद दोस्तो हाजरें सुड़ी खिर्मत देविच्छ प्रोग्रम अचिता मुझे अमुद दाला कि साहाई साथ एक वरी फेट तोड़ा स्वागत है साहाई साथ स्वाल मेरा तो अनु है, बड़ा तिखा स्वाल है तुसी पैरोकार हो, तुसी गल कर देओ, तुसी दलत वरग दी गल कर देओ, वदेष चमैट के कर देओ ज़िए तो आनों जरूर इतनी है रोटियां बहुत सोनीयां मिल दीगां बर्गर मिलदा जिदाना चाहो खा सके हैं पर मैंनों एक गल्दस्यों के वदेश देविच वैटे जहां पारत देविच वैटे डाक्टर भी आरम बेद कर दे पैरोकारा ने आज तक एगल नो क्यों पहुं पयारमभिन गरेज के थे कोई तो पहले पहले कनून मंतरी सी, आज मैं समझाएंगा कि आपनौन मंतरी नो नहीं पता कि पारत देविच न कर देडमिन कि थे जिनने वियाए चाहिए बेलकुल 100% हुई राहिट है वो कनून मंत्री काट कें देँ तब मसीह जादा कें देँ क्योंकि कनून मंत्री वो मसीह तो भी उपर ली गाल सेगी जिनने सब्दान लेखा जिनना सारे राहिट जेते सारो कुछ कीता और जिनने एस से कलंबिया यूनि सीहे दियां जेड़े डेफिनेशन ना वो चेंज करके इनना सिर्फ दलतान लादे जब लेडी जी काल करिये बूमराइट सी जो जैस विले रजाइन कीता की कालो लेडी सर्फ दलत ये कलिये हैं डिस्गरी ने ने कोई काम भी किता ओधे भी किसे तरीके ना लेओना चांद सब्सक्राइब है और वोमन और तानु जदो अब्राबर्दा अदकार देने दी काल आज पर मैं समझांगा कि उसमें लेक मेंबर पार्लिमेंट कले दा कला पूरी संसद दे विच्छों रजाइन करदा है कि और तनु ब्राबर्दा अदकार क्यों नहीं दिता जान दा और स इसा जंजाल पाया सारे इंडिया वेच्छ हर तर्म वेच्छ हर बंदेदें द्माग वेचे पाया कि इस डिस्क्रिमनेशन कारना और होना कि दना रही गाला पाँ बाहर बेठे हैं रियाड सब एक देल पे दर्द रहेंदा एक तो अडिगाल बिलकुर सही है बर्गर काओ जो मार जी का ओ एक दर्द जेडा साडे पिछे पाई पर आप बच्चे या सड़ा समाज उनना डिस्क्रिमनेशन क्यों हो दा यह कदि किसे नो रोहे तो बहुत मुला मारया गया तो माननों दोख हो है यह सहान पर लोगानू नहत्यान मारया गया क्यों मारते है मैं द स्टे किड़ी सचाई हुं दिया डिस्क्रिमिनेशन जड़ा ऐसा जड़ा समाज बेचे जैर फैल चुका इन बहुत करना कै राजरतन जी आपके आपके पास मैं आ रहा हूं और आपका बहुत भी खास सवाल मैं आप से करना चाहता हूं कि एक बात जब चलती है तो उस वक्त ये बात होती है कि डाक्टर बी आरम बेकर ने डलतों के लिए जो राखमा करन था सीटों में क्योंकि जब पहले गैरा सीटे की इसमें से चार मैंने पहले जिकर किया हिंदू को चार मुसल्मानों को दो सिखों को और एक एंगलो जब इसके वो राइट चोता अंग्रेज आकूमत से मिल गया मगर उसके बाद उसके विरोध में महात्मा गांधी जी ने अपना आंचन कर दिया वो खड़ताल कर दी कि वही दलतों को राइट नहीं मिलना चाहिए दलतों को राइट ना मिलना चाहिए तो गांधी जी जिनको रंगीला सरकार ने दिया था वो वापस चला गया इसका कार्म क्या था मैं आपको इस घटना का पुरा विस्तार से बताना जाएँगा देखिए पहले तो मैं गांधी को महात्मा नहीं कहता है यह वर्ण वेवास्ता को मानने वाला विकती था महन्दास करमचन गांधि जब बाबा साब अंबेड कर्जी ने राउंटेबल कॉनफ इस कौमूनेल एवार्ड प्राप्त किया कौमूनेल एवार्ड के खिलाप गांधी थे गांधी नहीं चाहते थे कि equal rights untouchables को भी दिया जाए depressed classes के लोगों को equal rights मिले और representation मिले संसद में political उनको कोई अधिकार हो ये गांधी नहीं चाहते थे गांधी ने एक नहीं, दो नहीं तीन बार अंग्रेजों को खत लिखे है कि वो अंचन नहीं करना चाहते वो अंचन नहीं करना चाहते केवल बाबा साथ अंबेडकर जी को दिया हुआ communal award आप वापस ले लो फिर से ले लो अंग्रेजों ने reply भेशा कि गांधी जी आपने खुद सहमती दी है खुद अपने signature की है कि जो कोई solution हम देंगे वो आपको कबूल होगा ये आपने खुद सहमती दी है तो आज आप ऐसा कहसे कह सकते कि आप वापस ले लो तो हम बाबा साथ को दिया हुआ अधिकार वापस नहीं लेंगे second उन्होंने बाबा साथ अमबेटकर जी के उपर pressure डाला कि आप खुद से कॉमेनल आवड छोड़ दो खुद से वापस लोटा दो बाबा साथ ने उस समय गांधी के लोगों से कहा कि सामने के पोल पर मुझे लटका कर गोली भी मार दीना तो भी मैं ये कॉमेनल आवड फिर से नहीं दोंगा मेरे लोगों के अधिकार नहीं दोंगा उसके बाद ये सारा किस्सा शुरू हुआ बाबा साथ अमबेटकर जी ने 1946 में What Congress and Gandhi Have Done to the Untouchables ये किताब लिखी और उस किताब में बाबा साथ का ये आपने जो कहा कि क्यों छोड़ना पड़ा बाबा साथ का खत है वो खत पड़ते हुए हमारे आखों में आसू आते है क्यों छोड़ा पता है बाबा साथ ने कॉमेनल आवड और पुना पैक्ट पे क्यों साइन की क्योंकि गांधी के लोगों ने हमारे घरों को जलाना शुरू कर दिया गांधी के लोगों ने हमारे लोगों को पीटना शुरू कर दिया और बावा साब अमबेटकर जी के सामने ये सवाल कड़ा कर दिया कि Commonwealth Award चाते हो या अपने लोगों की जान, अपने लोगों की रक्षा चाते हो बाबा साब के सामने दुविधा मनिस्तिती पैदा हुई कि ये Commonwealth Award में जिनके लिए लाया हूँ वो ही लोग अगर जिवित नहीं रहे तो ये Commonwealth Award में किसको दूंगा और अगर गांदी को कल कुछ हो जाए, गांदी अगर चल बसे तो मेरे लोगों को ये पीटेंगे, मारेंगे, इनके घर जला देंगे बाबा साब ममेटकर जिने समाज के लोगों के लिए Commonwealth Award बाबा साब ने लाया है पिल्कुल सही बाता है कि दोस्तो प्रोग्रम नो ये से तरह सी जारी रख रहेंगे, मिल देख छोटे जब ब्रेक तो बाद मिल देख प्रोग्रम आजना मुद्धा लेकिंगे, मिल एक सवाल बहुत है, मगर मेरे पास समाब बहुत कम है पिल्कुल चोटे चोटे देख एक तो मैं समझता हूँ कि हमारी पंजाबी कम्यूनिटी में ये बात हर बार होती है कि डाक्टर भी आर अमबेड करने जब सवीधान लिखा तो सिख्खों के लिए जो उनके राइट जो थे उनमें कुछ ना कुछ जो है वो नहीं दिया गया जो उनको चाहिए था जो जितनी कुर्बानिया थी ये चीज जो है वो एक sign of interrogation लगता है इसके बारे में क्या कहोगे मैं अच्छा आपने सवाल किया है मैं इस माध्यम से सीख भाईयों को कहना चाहूँगा देखे बाबा साथ जब सविधान सभा गठीत हो रहे थी तो सविधान सभा में जाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन वल्लभाई पटेल गांधी नेरू बाबा साथ को सविधान सभा में आने से रोक रहे थे वल्ले भाई पटेल ने बाबा साहब से कहा था कि आपके लिए सविधान सभा के दर्वाजे ही नहीं तो खिड़किया भी आमने बंद रखी है लेकिन बाबा साहब पच्छिम बंगाल से इस सविधान सभा में गए लेकिन जब बाबा साब को सविधान लिखने की बारी आई जो भी आर्टिकल बाबा साब बनाया करते थे वो आर्टिकल पहले तीन लोगों को बाबा साब को बताना पड़ता था दिखाना पड़ता था उनका अप्रूर लेना पड़ता था अगर इस देश का सविधान लिखने की दोबारा बारी आई तो मैं वो पहला इंसान होंगा जो समर्थन करूंगा क्योंकि बाबा साब कहता है कि जिस तरह का सविधान में बनाना चाहता था इन लोगों ने मुझे वो फ्री हैंड नहीं दिया मुझे बहुत सारी आर्टीकल्स पर इन्होंने काम करनी नहीं दिया और मुझे वो छोड़ना पड़ा आज सिखों को हिंदू का हिस्सा माना जाता है यह सारा जो आर्टीकल्स में हम लोगों को हिंदू माना गया है यह गांधी पटेल और यह सारी जो वर्न वेवस्ता के समर् ये उनके वज़े से आज हम लोगों को हिंदू का हिसा इस सविधान में माना गया है मैं सिखों को बताना चाहूंगा इसमें बाबा साहब जितना भी अंदर आके जितना भी कर सकते थे बाबा साब ने उतना किया लेकिन इन लोगों ने जो वरन विवस्ता को मानने वाले लोगते उन्होंने बाबा साब को ये सारे अधिकारोल से हम लोगों को वचित रखने के लिए इन में क्या बोलोगे 1956 में उनकी डथ होती है 1992 में उनको भारत रतन अवाड दिया जाता है जब उन इंडिया को भारत रतने ये नाम बदल के ब्राह्मन रतनत करना चाहिए। सारे ब्राह्मनों को ये भारत रतनत बाटते हुए नजर आ रहा है। बाबा सब अंबेड करजी को भारत रतने इन लोगों नो दिया है 1991 में शत्ती साल के बाद बाबा साब का गवरो भारत करता है। लेकिन बाबा साब के विचार ये लोगों को नहीं चाहिए। आगे आना होगा। और इसलिए आज भारत रतन जेसा किताब 92 में 91 में बाबा साब को मिलता है। अनों मरने के बाद महा परिनिर्वान के 36 साल के बाद लेकिन मैं देखी आज आज आप नियू यॉर्क में यहाँ पर बैठा हूँ। मेरा इंटर्विव ले रहे है। लेकिन आज तक किसी नियूस चैनल, इंडिया के नियूस चैनल ने मेरा इंटर्विव नहीं लिया। क्या बाद है। क्या होने के नाते यहाँ पर बुलाते हो लेकिन मैं भारत में इंसान नहीं हूँ। मैं जाती का एक तुकड़ा हूँ। और इसलिए ब्रहमणी वेवस्ता मुझे अपने चैनल पर नहीं बुलाती। क्या बात है। क्या बात है। राजरतन अशोक अम्बेदकर जी। मैं आपका अभारी हूँ। आपने बहुत यह कीमती वक्त निकालके आप आए। और मेरा कहले जितना आपको प्यार मुहबत जो है न्यू यॉर्क की लोगों ने और सबसे बड़ी बात जो है कि यह वो नानक नाम लेवा है जो कहते हैं राजशी मकदम कुत्ते और मानस की जातसब एक ही पहचान वो जे उनकी धरती है और जिसे नी है और जिसे सब लोग जितने भी आपके साथ आई हैं ने उनको आज दिखा नहीं सका चाहे बलवीद जी है चाहे पिंदर पाल जी है ज़ार सारी तमाम लोग आपके साथ आई हैं न Israeli वी दन्यवातियों धन्यवात करता हूं कि आपको लेकर आए और उमीद करता हूँ कि आप हर साल यहां विजिट कीजिए जो आपकी आवास है आपकी बात है हमारे इंटरनेशनल प्लेट फार्म के उपर लेके आए जब तक दबे, कुछले, तंग, दुखी, लतारे लोग जो है वो एक प्लेट फार्म पे अकठे नहीं होते तो उनकी गती नहीं होगी, हमको वचार मजबूत करने पड़ेंगे तो आपका बहुत बहुत तर्म प्लेट थार्म जाए जाए पिरेड़ जाए वारनों मिशीगन लेंसिंग दी प्रेड है और उस प्रेड नहीं कवर करने होते संगत मुझे बड़ी जोश्योख रोशनल मिलने है और जास पंजाबी दे उन्हों लाइब दिखाया जाना है और उस तो बाद एतवारदा सड़ा कलीवलेंड दा भी ट्रिप है पर अज जो भी तो अड़ेवचार होंगे प्लीज मैनु इमेल जरूट करनार्यार अजिस्ट्ट्रोडस्टिंग डाट कम और इंफो अजिस्ट्ट्ट्ट्ट्ट गाम अज दे प्रोग्रम चेति अजाजद्यो अर्राब राखा तोड़ापना नाचीज अर्विंदर रियार